हालो फ्रेंड्स गुड मोर्निंग तो अल अव्यू आपको एक ट्वेवर्स आज में आपको एक ट्वेंटी एट ट्वेंट बाइ फॉर्टी फीट का घर का प्लान दिखाना चाहता हूं तो यह डिटेल जान करें आज आपको इस वीडियो में आपको मिलते रहेगा बने रही है वीडियो में शुरू से यन तक प्लीज सब्सक्राइब दी चनल मैं इसे पहले एक वीडियो अप्लोड किया था फ्रंट एलिवेशन किस तरह से बनाना बोलगे तो आप सर्च कर लेज अब शायद ऐसे घुशता फ्रंट एलिवेशन डिजाइन फ्रंट एलिवेशन ब्रिक वर्क डिजाइन फर कंपोंड वाल या फिर फ्रंट एलिवेशन दोनों के लिए उस हो जाएगा सर्च कर लेजे एक बार बहुत ही यूसफुल वीडियो है आज हम बात करते हैं प्लैन या फिर फ्रंट एलिवेशन डिजाइन से तो हमारे वाट्सअप नामबर 8095615113 इस पर आप सेंड कर दीजे आपके पास जो भी फ्रंट एलिवेशन डिजाइन से या फिर कोई प्लैन का पीडियो फाइल है तो हम सेंड कर दीजेगा और ऑसम होस्प्लैंस.com गुगल में सेर्च कर लिजे वहां पर आपको एक्रीयल कसुछन के इमेजेस सकते हैं उपर कुछी रिली philosoph का इमेजज और थोड़ां बहुत कुछ लिकित रूप में आपको जानकर या वहां पे इंग्लीमे में मिल चौईगा। यह जो है पार्किंग एरिया फुल वीव ऐसे दिखेगा आपको शायदा फुल वीव के लिए भी वेट कर रहे होंगे फुल वीव में इस तरह से देखा आप चाहे तो इसके एक स्क्रिंशॉट ले सकते हैं अब मैं आपको दिखाऊंगा यह पार्किंग एरिया यहां पर दि है फिर देखेगा बरंडा मतलब जैसे सामने घर के सामने आप सिट आउट के जैसा बना सकते हैं 11 फिट 9 इंच उपाई 8 फिट 3 इंच में यहां पर एक गेस्ट रोम या फिर एक खॉल के जैसे बनाए गया है जिसका साइज आपको 11 फिट 9 इस तक मिला है विट अटेस्ट के बाद जैसे कि वह एक तरह का गेस्ट्रूम में आप मान सकते हैं आइंड वहां से सीधा एंटर करें इधर है किचन लेगा है 8 x 7 फिट अब देखेंगा दुनिया में सभी का अलग-अलग सोच रहता है सभी का अलग-अलग रिक्वार्मेंट रहता है तो उनकी हिसाब से बनाना पड़ता है सब कोई सोच रहेंगे इधर क्यों है देखिए सब का अलग-अलग रिक्वार्मेंट है उसके हिसाब से हम बनाएं और इधर एक हैंड वॉश लिया गया जिसका साइज आपको 3 feet by 3 feet में मिल जाएगा बड़ो नमबर 2 का साइज यहां पर ले सकते हैंड इनर वाल जो सिंगल ब्रिक वर्क है कामन बात दिया गया है सिर्फ सेवन फिट सिक्स इंच वेंटिलेशन का भी सही तरीके से द्हान रखाएगा है जैसे कि पीछे की तरफ एक फिट का आफसेट मतलब अगर आप एक फिट छोड़ दिया तो आपको 2 feet मतलब कोई भी वर्क करने में भी आसानी हो जाएगा एंड इधर जो है नौर की तरफ जो है वर्ण फिट का आफसेट हैंड सौथ की तरफ बीट का आफसेट है तो यही था कुछ इस प्लैन में अब नेक्स्ट विंडों के बारे में बात करते हुंग स्थ वरेंडा में आपक में यह बेड़ो नमबर टू किचन में यहां पर एक विंड़ो आजाएगा बेड़ो नमबर टू में इधर एक विंड़ो बस एक विंड़ो काफी है आप चाहे तो और एक भी ले सकते हैं लीजिएगा या फिर दो वेंटिलेटर लेकर यहां पर सिंगल विंड़ो भी ले सकते है डालेट रूम के भी विंडो मिल जाएगा बेडो नमबर वन को भी आपको दो विंडो लीजिएगा ताकि सही तरीके से वेंटिलेशन यह पैसेज रहा तो आपका ही हेल्थ अच्छा रहेगा ओके अब अग्यस्ट रूम में भी यहां पे यहां पे विंडो ले सकते हैं बात करते हैं कॉलम पोजिशन पस्ट कॉलम सेकेंड थर्ड ओके यह फूर्थ फिफ्ट सिक्स्ट सेवन येट नाइन टैन एलेवन ट्वेल नमबर अफ कॉलम साजाएगा इसका कॉस्ट नाइन कॉलम का स मटेरियल टाइप आफ मटेरियल हैज बिन योज उस पर टोटल निर्वर करेगा फिलाल के लिए सुड़े में बस इतना ही थैंकियो सो मच आप किमती समय देखें वीडियो को पुरान तक देखें इसी तरह से चनल वा को भी सब्सक्राइब करके जो है लाइक शेर सब्सक्र आप जरू करते हैं थैंकियो सो मच दिल से आप लोगों को लव यू वाल